ओके, तो आज हम ना टू डू बनाने वाले context api से। अब इसमें मेन बात क्या है कि हम इसमें Local Storage का भी मैं यूज़ कर रहा हूँ ताकि मैं रिफ्रेश करूँगा ना, देखो ये जाएगा नहीं, ठीक है। जैसे मैंने टास्क थ्री लिखा है, ठीक है, अपडेट कर दिया यहाँ पे, यहाँ पे रिफ्रेश करूँ ये नहीं जाएगा क्योंकि हमने Local Storage में स्टोर कर दिया, राइट। यहाँ से हम डिलीट भी कर सकते हैं, ओके, एडिट भी कर सकते हैं यहाँ पे, और रिमूव यहाँ पे मार्क भी कर सकते हैं भाई कंप्लीट हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे रिमूव ऑल भी कर सकते हैं। ओके, ये तो बनाने वाले हैं। अब एक बात और, तो इस वीडियो को देखने से पहले ना आपको ना क्या करना है, प्लेलिस्ट में जाना मेरे, जो ये है ना एपिसोड नंबर फोर, इसमें टू डू का Project है, ठीक है। पहले तो ये देखना है सारे जो भी काम है ना, जो भी मैंने कल जो इस लेक्चर में करवाया है ना, वो सारा लॉजिक यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अगर इसको आपको देख लोगे तभी समझ में आएगा ये लेक्चर, ना तो मत देखो, कोई फ़ायदा नहीं है, पहली बात तो ये। सेकंड चीज़ ये कि ये सारी चीज़ें मैंने प्रॉप्स के थ्रू किया है, देखोगे मैं बताता हूँ अभी। देखो यहाँ पे जो मैंने टास्क लिस्ट जो भी है, देखो यहाँ पे प्रॉप्स पास किया, इतने सारे प्रॉप्स है। अब मैं इन सारी चीज़ों को क्या करना चाहता हूँ, context api के थ्रू करना चाहता हूँ, ताकि मैं अपने काम को और सिंप्लीफाई कर सकूँ। और मैंने context api का लेक्चर तो ले लिया, देखो अगर तुम्हें context api आता है तो इस लेक्चर को देख सकते हो, नहीं आता तो तुम्हें पहले देखना पड़ेगा मेरा लेक्चर। ये रहा context api का दो लेक्चर, ये देख लेना, अच्छे से समझ में आ जाएगा तुम्हें। अगर नहीं आता तो context api, अगर आता है तो इस लेक्चर को देख सकते हो। सारा काम context api से करूंगा मैं। तो context api से मैंने ना कॉन्सेप्ट तो समझा दिया है, बट मुझे एक Project करवाना था ताकि context api अच्छे से समझ में आ जाए, क्योंकि context api समझना इतना आसान नहीं है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, ठीक है। इसलिए मैं ये टू डू बना रहा हूँ। टू डू मैंने पहले सिंपल तरीके से जैसे बनाते थे वैसे बनाया, अब मैं context api से बना रहा हूँ। अगर ये लेक्चर नहीं देखोगे तो मैं इसमें कुछ समझ में आने वाला है नहीं, इसलिए आगे देखने का कोई फ़ायदा है नहीं जब तक वो वीडियो देखोगे नहीं। तो अभी मैं क्या करूँगा, ये सारी चीज़ जो मैंने लॉजिक वगैरह लिखा है वो सारा मैं context api के अंदर लिखूंगा। उसके लिए क्या करते हैं, एक, एक फोल्डर बनाते हैं, क्या नाम रखें, to do, to do context रखते हैं, राइट। फोल्डर बनाया, इसके अंदर हम Context का एक Context की एक फाइल बनाएंगे। फाइल क्यों यार, न्यू फाइल टू डू, नाम सेम ही रख लेते हैं, to do context dot J S X, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले क्या करते हैं, Context में क्या करते हैं, क्रिएट Context लिखते हैं, राइट। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा कॉन्स्ट टू डू Context लिख देता हूँ, जो भी है टू क्रिएट Context, ये इंपोर्ट हो गया ऊपर से, ठीक है, ओके, ये हो गया। अब इसको एक्सपोर्ट भी करना पड़ता है हमें, राइट। तो यहाँ पे हम एक्सपोर्ट कर लेंगे इसको पहले। क्रिएट कॉन्टेक्स्ट के बाद नेक्स्ट हमारा स्टेप क्या होता है, हमें एक प्रोवाइडर चाहिए होता है, राइट। तो हम एक फंक्शन लिखेंगे टू डू प्रोवाइडर, ठीक है, एक फंक्शन लिखेंगे, उसके अंदर हम एक प्रोवाइडर पास करेंगे। देखो कैसे करता हूँ, ये सारी चीज़ें मैंने जो है ना, जो ये लेक्चर, ये वाला लेक्चर, इसके अंदर सब कुछ बता रखा है कि ये है क्या, क्यों करते हैं ये सब, प्रोवाइडर यहाँ पास क्यों कर रहा हूँ। देखो प्रोवाइडर मैं डायरेक्ट यहाँ पे भी लिख सकता हूँ ऐप वाले सेक्शन में, यहाँ प्रोवाइडर पास, लेकिन जो भी हमारा लॉजिक होगा ना, जो भी हमारा लॉजिक होगा, स्टेट होंगे, वो मैं इस फंक्शन के अंदर लिखूंगा। जैसे मैं बताता हूँ, जैसे मैं टू डू लिस्ट के अंदर जाता हूँ, देखो ये स्टेट लिखे हुए हैं यहाँ पे, राइट। यहाँ पे ये फंक्शन लिखे हुए हैं, हैंडल रिमूव, हैंडल एडिट, या फिर जो भी फंक्शन है टास्क लिस्ट के अंदर हैंडल रिमूव है, एडिट है, हैंडल रिमूव ऑल है, कंप्लीट है, ये सारे जो मैं चाहता हूँ ना यहाँ वहाँ ना लिख के मैं एक ही जगह लिखूँ और उसको पास कर दूँ बस, तो हमारा काम हो जाए। context api का यही फ़ायदा। तो अभी क्या करता हूँ, इसके अंदर कहाँ गया context api, हाँ इसके अंदर हमें क्या लिखना पड़ता है, एक रिटर्न लिखो और उसके अंदर जो भी प्रोवाइडर है ना उसको पास करो। अब देखो इसके अंदर मैं सारा स्टेट लिखूंगा, पहले तो मैं प्रोवाइडर पास कर देता हूँ, राइट। तो ये प्रोवाइडर कैसे करते हैं, जो ये है ना to do context, to do context dot provider लिखते हैं, राइट। हाँ, अब इसके अंदर क्या पास करते हैं, चिल्ड्रन, और इस चिल्ड्रन को यहाँ पास करो, अ, यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे। अब इस चिल्ड्रन का मतलब क्या है कि एक मिनट में इसको ना ऐप को इधर ले लेता हूँ, कॉन्टेक्स्ट कहाँ गया, हाँ। तो ये चिल्ड्रन का मतलब है ना, मान लो मैं प्रोवाइडर यहाँ पे लिखूंगा, अभी मैं प्रोवाइडर यहाँ पे लिखूंगा तो जो भी इसके चिल्ड्रन होंगे, देखो एक तो टू do list चिल्ड्रन है, अब टू do list के अंदर जाओगे ना एक बार और, तो ये इसके अंदर क्या है, एक और चिल्ड्रन कौन सा है, टू डू ये होगा टू टास्क लिस्ट है, ठीक है। टास्क लिस्ट के अंदर जाओगे तो इसके अंदर कुछ नहीं है अब, तो अभी हम ऐप के अंदर ही रहते हैं। अरे यार कहाँ आ गया मैं, यहाँ पे, ठीक है। तो चिल्ड्रन का मतलब है ये सारे जो, जो भी होंगे, देखो ये प्रोवाइडर तुम यहाँ भी पास कर सकते हो, आ, कहाँ पे, to do list, to do list ना, टू डू कहाँ गया ये, to do to do to do list, to do task कहाँ गया, टास्क लिस्ट, टास्क लिस्ट नहीं, टू डू लिस्ट में तुम, अ, यहाँ पे भी प्रोवाइडर पास कर सकते हो, बट हम यहाँ पे नहीं। देखो, अ, दो तीन जगह है, एक तो ऐप में पास कर दो क्योंकि ऐप के अंदर ही सारी चीज़ें हैं, राइट। या फिर एक, अ, मेन है, कहाँ गया तुम्हारा मेन डॉट जेएसएक्स, इस यहाँ पे भी पास कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे पास नहीं कर रहा हूँ, कई लोग पास करेंगे, बट अभी के लिए तो ठीक है, अभी छोटे प्रोजेक्ट है तो यहीं पास करेंगे। देखो मैंने ये प्रोवाइडर पास कर दिया, इसके अंदर चिल्ड्रन है, ये सारी चीज़ें। तो जो ये प्रोवाइडर है ना, इसके अंदर ही तो है सारी चीज़ें। तो ये जो प्रोवाइडर है मैं इसको रैप कर दूंगा यहाँ पे, टू डू। देखो यहाँ पे अभी, ओ सॉरी, एक्सपोर्ट करना पड़ेगा पहले तो, इसको एक्सपोर्ट नहीं करोगे तो इंपोर्ट कैसे कर पाओगे। टू do, to do provider ना, हाँ ठीक है। अब इसको यूज करते हैं, देखो यहाँ पे सजेशन आ जाएगा, टू डू प्रोवाइडर। अरे आ नहीं रहा भाई सजेशन क्यों? To do list, to do context, to do provider आना तो चाहिए यार, आया क्यों नहीं रहा suggestion? To do provider, provider आ नहीं रहा यार सजेशन, इंपोर्ट करना पड़ेगा क्या मुझे पहले तो? रुक जाओ एक मिनट, इसको तो पहले तो टी को बड़ा कर लेते भाई, नहीं तो यहाँ पे भी टी बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। अभी देखते हैं सजेशन आता है कि नहीं। टू डू आ गया, देखा, ठीक है। अब यहाँ पे इंपोर्ट हो गया, ऊपर कॉन्टेक्ट एक्स करो, ठीक है। यहाँ तक सब सिंपल है। यहाँ पे टॉप प्रोवाइडर मैंने लिख दिया, यहाँ पे टू डू प्रोवाइडर लिख दिया यहाँ पे, और यहाँ पे प्रोवाइड करा दी। अब मेरे को, अब जो भी मैं जो लॉजिक लिखूंगा, जो भी स्टेट पास करूंगा, वो सब में पास हो जाएगा, राइट। यहाँ से मैं पास करूंगा वो सब जगह पहुंच जाएगा अपने आप ही। बस मैंने प्रोवाइडर है, यहाँ पे वैल्यू लिखना है मेरे को बस। अब इस ऐप वाले का काम हो गया खत्म, इसको करो बंद। अब मेरे पास जो स्टेट्स है, आ, एक मिनट इसको इधर ही कर लेता हूँ। स्टेट्स कहाँ पे है? टू डू लिस्ट के अंदर, हाँ इसको यहाँ पे लेके आते हैं, टू डू लिस्ट, ठीक है। और इसको कॉन्टेक्स्ट को यहाँ पे, अभी जूम है ना, दिखाई दे रहा है ना, ठीक है। जो भी स्टेट्स है मेरे, देखो ये ज-, जो भी स्टेट्स है, इसको मैं क्या करता हूँ, देखो ये फंक्शन है, फंक्शन के अंदर ही सारे स्टेट्स लॉजिक लिखे हुए हैं ना, ये भी तो एक फंक्शन है, इसी के लिए यहाँ पे लिखना पड़ेगा तुम्हें, ठीक है। बाहर नहीं लिख सकते, बाहर लिखोगे तो काम ही नहीं करेगा। तो ये जो भी कॉपी करो यहाँ से, कंट्रोल एक्स कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे कर दो पेस्ट, पहली चीज ओके। ये हैंडल रिमूव को बाद में देखेंगे, अभी के लिए छोड़ो, अभी हम बस स्टेट्स के साथ डील करते हैं, राइट। ओके ये हो गया। आ, और कुछ है इसके अंदर? हम्म, हम्म, पहले इसको हम देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ तक हो गया, ओके नाइस। अब क्या करते हैं, इसको इस सारी जो वैल्यू है ना, एक्टिविटी टास्क सेट टास्क, इसकी वैल्यू हम यहाँ पे पास करते हैं। तो यहाँ पे लिखना पड़ता है वैल्यू, और इसके अंदर जो भी वैल्यू है ना वो पास करना पड़ेगा हमें। तो ऐसे लिखना पड़ेगा, देखो टास्क कोमा एक्टिविटी, पहले एक्टिविटी आई ना, activity, activity comma set activity comma और क्या है, टास्क, टास्क। अब देखो ऐसे लिखूंगा तो एक मिनट, इसको और सिंप्लीफाई करते हैं, ठीक है। अब देखो ऐसे लिखूंगा तो यहीं पे सारा हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, जो भी चीज़ें है ना ये, ये सारी चीज़ें तो मैं एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लेता हूँ, ऐसे करके कॉन्स्ट लिख लो और ऑल वैल्यू लिख लो यहाँ पे, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इनको इसके अंदर सब कुछ यहाँ पे पास कर देता हूँ और ऑल वैल्यू को यहाँ पे पास कर दूंगा, सिंपल है ना। इसको हटाओ यहाँ से, यहाँ लिखो ऑल वैल्यू, ठीक है। अब ऑल वैल्यू क्या है, यहाँ पे लिखो एक्टिविटी कोमा टास्क और सेट एक्टिविटी कोमा। अब देखो ये सारी वैल्यू यहाँ लिख दी, मतलब ये प्रोवाइडर के पास चला गया। इसका मतलब ये है कि सबके पास चला गया। अब इसको कहीं भी तुम यूज कर सकते हो। ये वैल्यू यहाँ पे चली गई ना, कहाँ पे, ऐप के अंदर, app dot J S X, इसके अंदर प्रोवाइडर है, ये वैल्यू मैंने इसके अंदर पास कर दी है, तो सारे जितने भी चिल्ड्रन है उसके पास चलेगी। अब इसको यूज करना है। अब यूज करने के लिए हमें क्या, एक हमें हुक्स दिया हुआ है यूज कॉन्टेक्स्ट, राइट। तो जहां भी तुम्हें यूज करना, अभी हम कहाँ पे थे, आ, ये सारी वैल्यू यहाँ पे थी ना, तो हम यहाँ पे यूज करेंगे। कैसे करेंगे, यहाँ पे पहले तो इंपोर्ट करो, किसको इंपोर्ट करना है, यूज कॉन यूज कॉन्टेक्स्ट को, ठीक है। इंपोर्ट हो गया। अब इसको जो भी वैल्यू तुम्हें चाहिए उसको यहाँ पे गेट कर लो। अब देखो यूज कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे इंपोर्ट हो गया होगा, देखो ये यूज कॉन्टेक्स्ट कहाँ गया, हाँ ये रहा। अब देखो यूज कॉन्टेक्स्ट यूज तो कर रहे हैं, लेकिन ये सारी चीजें हैं ना वो किसके अंदर है, टू do context के अंदर, राइट। क्रिएट कॉन्टेक्स्ट करा, ये सारी चीजें टू do context के अंदर। तो यूज कॉन्टेक्स्ट कर रहे हैं तो इसको यहाँ पे यहाँ पे पास करना पड़ता है, राइट। तो यहाँ पे पास करो पहले ऐसे टू do, देखो यहाँ पे आ गया होगा टू do context, राइट। अब देखो यहाँ इंपोर्ट भी हो गया। अब यहाँ पे जो भी वैल्यू है तुम यहाँ पे पास कर दो। कहाँ गई ये सारी वैल्यू, ये होगी वैल्यू, ये activity, set activity, task, set task, update, set update, edit, set edit, इसको पास कर दो यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या क्या यूज है, देखो ये यूज है, सेट टास्क भी यूज कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। और क्या कर रहा हूँ, set update, active, set activity, set edit, जो भी सारी चीज़ें, मतलब यहाँ पे जो भी चीज़ें यहाँ पे पास कर दो। एक बार मैं कॉपी कर लेता हूँ एक बार, ठीक है, लिखना ना पड़े मुझे। तो यहाँ पे इसको पास कर दो, पास हो गया, यूज कॉन्टेक्स्ट आ गया यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे सारी चीज़ें यूज हो रही है यहाँ पे, ठीक है। अब देखते हैं ये जो हमने चीज़ें लिखी है ना, देखो यहाँ पे तो सारी स्टेट यहाँ पे पास करी, यहाँ पे कोई भी स्टेट नहीं है, राइट। अब मैं देखता हूँ कि ये सारी चीज़ें काम भी कर रही है कि नहीं। हैंडल अपडेट हो गया, हैंडल अपडेट ही है क्या अब इसके अंदर? हाँ ठीक है, फिर भी देख लेते हैं। अभी इसमें एरर है, क्या एरर है देख लेते हैं भाई। Use state is not a define, okay, use state, okay okay, तो यहाँ यूज स्टेट का हमने यूज कर लिया, लेकिन हमें यहाँ पे डिफाइन ही नहीं किया, तो हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा। या तो यहीं से मैं देखो कैसे इंपोर्ट करता हूँ, खुद नहीं करूँगा, खुद ही यूज स्टेट लिखूँगा, इंपोर्ट हो गया ऊपर, ठीक है। अब देख लेते हैं, आ गया, चलो ठीक है, और तो कोई एरर नहीं है अभी तक तो नहीं है। चलो ये काम कर रहा है कि नहीं आप देख लेते हैं, जैसे पहले काम करता था। ओके, एडिट भी हो रहा है, ठीक है, अपडेट भी हो रहा है, ओके, सब कुछ हो रहा है, ओके ओके, सब कुछ काम कर रहा है अभी तक तो ठीक है। इसको और सिंप्लीफाई करते हैं। टू डू लिस्ट का तो काम हो गया, हम देखते हैं अब to do to do list, यहाँ कॉन्टेक्स्ट तो यहाँ से तो हटाओ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। हम टू डू लिस्ट हो गया, to do to do list task list में देखते हैं कौन कौन सा। देखो यहाँ पे जो भी स्टेट है हमने प्रोप्स के थ्रू पास किया था टू डू लिस्ट के अंदर, अगर तुम जाओगे कल की वीडियो देख लेना, क्योंकि यहाँ प्रोप्स के थ्रू पास किया था, इसको हटाओ, ठीक है, यहाँ हमें ज़रूरत नहीं है। कल की वीडियो भाई, पिछली वाली वीडियो जो देखोगे तो अच्छे से समझ में आने लगेगा तुम्हें, ठीक है। यहाँ से हमने हटा दिया। अब हम यहाँ से प्रोप्स पास कर रहे थे तो यहाँ से हम प्रोप्स की बात ज़रूरत नहीं है। ओके नाइस। अब यहाँ पे हमें जो भी यूज कॉन्टेक्स्ट है ना, हमें ये देखो क्या क्या चाहिए हमें, देखो सेट टास्क भी चाहिए हमें, राइट, और क्या चाहिए, और चाहिए हमें set update, set edit, set activity, मतलब एक, एक तरीके से सारे ही चाहिए। तो हम पहले इंपोर्ट कर लेते हैं उसको। कैसे करेंगे, यूज कॉन्टेक्स्ट पहले करेंगे, यूज कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे क्या लिखेंगे, इसके अंदर क्या लिखेंगे, टू डू कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि इसके अंदर ये सब कुछ है। टू डू कॉन्टेक्स्ट इंपोर्ट हो गया, देखो ऊपर अपने आप। अब यहाँ पे कॉन्स्ट के अंदर लिखेंगे हम ये सारी चीज़ें, राइट। ये सारी चीज़ें कहाँ गई, ये, ये वाली सारी चीज़ें कॉपी करो, यहाँ पेस्ट कर दो, ठीक है। यहाँ तक देखो इसमें बता रहा है कि भाई एक्टिविटी एडिट हमें यूज नहीं किया इसके अंदर, तो इसको यूज नहीं किया तो हटा दो भाई, ठीक है, हम हटा देते हैं। लो अब इसकी, इसकी ज़रूरत है नहीं हमें, इन दोनों की अपडेट की भी ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे अपडेट हमने यूज ही नहीं किया तो हटा दो, ठीक है, हमने इन सब का यूज कर रखा है तो ठीक है, ओके, यहाँ तक नाइस। अब देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं, अभी तो कोई एरर नहीं आना चाहिए, पहले काम कर रहा है कि नहीं ये भी देखते रहते हैं। अपडेट भी काम कर रहा है, ये भी काम कर रहा है, ये भी काम कर रहा है, और, और ठीक है, ओके नाइस। यहाँ तो स्टेट का काम खत्म हो गया। अब हम बात करते हैं फंक्शन पे, पहले चलते हैं इसके अंदर। देखो इसके अंदर मैंने क्या लिख रखा है, हम्म, हैंडल अपडेट, हैंडल अपडेट एक ही है, ठीक है, तो एक ही है तो इसको कॉपी करो, इस फंक्शन को कॉपी कंट्रोल एक्स कर दिया, यहाँ से हटा दिया मैंने। अब मैं क्या करूँगा, इस फंक्शन को यहाँ पे लिखूंगा, राइट, मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। देखो ये रहा हैंडल अपडेट। अब हैंडल अपडेट हमें चाहिए ना, एक मिनट एक मिनट, इसको नीचे लिखते हैं, इसके नीचे लिखते हैं, राइट, ओके नाइस। अब देखो ये हैंडल अपडेट हमें यहाँ पे यूज कर रहा था, राइट। देखो यहाँ पे कहाँ पे मैंने यूज किया है, हम्म, ये रहा handle update on click, right. लेकिन अभी यहाँ पे तो इस वाले चीज में तो यहाँ पे तो है ही नहीं हैंडल अपडेट, तो एरर दिखाएगा हमें। तो इस हैंडल अपडेट को यूज करने के लिए अब हमें पास करना पड़ेगा यहाँ पे, तो यहाँ पास कर दो हैंडल अपडेट, पास हो गया तो पास करना तो यूज करना है। अब यहाँ पे यूज करना है तो यूज कॉन्टेक्स्ट के अंदर लिखना पड़ेगा हमें, क्या लिखना पड़ेगा, हैंडल अपडेट। देखो अब देखो इसके अंदर क्या है, task, set task, set update, edit, set edit, ये सारी चीजें है नहीं यहाँ पे, हम इसका यूज ही नहीं कर रहे। यूज कहाँ कर रहे हैं, इस हैंडल अपडेट के अंदर, अपडेट के अंदर यूज कर रहे हैं ना। जैसे हो गया टास्क तुम्हारा, यहाँ पे हो गया एडिट वाले फंक्शन, सेट एडिट, ये सारी चीजें हैं यहीं पे, स्टेट है, यहाँ पे फंक्शन भी लिख दिया, तो यहाँ तो जरूरत ही नहीं है हमें, राइट, यहाँ की तो हमें जरूरत ही नहीं है, तो इसको हटा दो। और क्या जरूरत नहीं है, सेट अपडेट की भी जरूरत नहीं है, इसको भी हटाओ। और ये एडिट वाले भी जरूरत नहीं है, ये भी जरूरत नहीं है, ठीक है। और देखो एक्टिविटी, सेट एक्टिविटी और अपडेट और हैंडल अपडेट, इन सबको हम यूज कर रहे होंगे पक्का। यहाँ पे कहाँ पे दिखाऊं, अ, दिखाऊं, देखो ये रहा सेट एक्टिविटी का यूज कर रहे हैं हम, इसलिए वहाँ पे आ रहा है। हैंडल अपडेट का यूज कर रहे हैं इसलिए। और क्या है, अ, और क्या है यहाँ पे, और कुछ है, एक्टिविटी भी हम यूज ही कर रहे हैं कहीं ना कहीं, हम्म, ओके देखो अब यहाँ पे एक और चीज़ है, ये हमने यू यू आई डी जो भी हमने लिया था इसको यहाँ पे कंट्रोल एक्स करो। अब हम यूज कहाँ पे कर रहे हैं, इसको यूज कर रहे हैं यहाँ पे आई डी, राइट, यहाँ पे, तो इसको यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा, नहीं तो एरर आ जाएगा भाई। यहाँ इंपोर्ट कर दो, ठीक है। अब जो भी फंक्शनैलिटी हमने यहाँ पे लिखी है देखो, हम्म, और कुछ रह गया इसके अंदर आई थिंक, अभी देख लेते हैं। हैंडल अपडेट, सेट एक्टिविटी है यहाँ पे, एक्टिविटी देखो यहाँ पे यूज कर रहा हूँ ना, एक्टिविटी यूज कर रहा हूँ, एक्टिविटी सेट एक्टिविटी भी यूज कर रहा हूँ, अपडेट भी यूज कर रहा हूँ, हैंडल अपडेट भी यूज कर रहा हूँ। हाँ ठीक है, ये इसका काम तो हो गया। अब चल के देख लेते हैं हमारा सेम चीज़ काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, राइट। ओके, टास्क वन, टास्क टू, ठीक है, आ, इसको अपडेट कर लेते हैं। हाँ ठीक है, ये काम कर रहा है, ये भी काम कर रहा है, ये भी काम कर रहा है, ये भी काम कर रहा है। ओके नाइस, वेरी नाइस। अब यहाँ तक तो हमारा इसका टू डू लिस्ट वाले काम का तो हो गया। देखो हमने यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा, यहाँ पे कोई भी फंक्शन लिखा ही नहीं, यहाँ पे देख लो ये खाली पड़ा है सब कुछ, सारा फंक्शन मैंने यहाँ पे लिख दिया। इसका काम हो गया खत्म, इसका काम हो गया खत्म। अब इसको करो बंद। अब यहाँ पे आ जाता है टास्क लिस्ट वाले में। देखो यहाँ पे हमने जो भी यहाँ पे लिखे हैं ना, ये देखो handle remove, handle edit, handle all remove, handle complete, ये सारे जो भी है, जो भी मैंने लॉजिक लिखे हैं, इसको करो कॉपी, इसको करो कंट्रोल एक्स, और इस, इस लॉजिक को कहाँ लिखेंगे हम, कॉन्टेक्स्ट में अपने कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे हो गया, हैंडल अपडेट हो गया, इसके बाद लिखो यहाँ पे पेस्ट कर दो, ठीक है। अभी हो गया, देखो handle edit, handle all remove, handle all complete, ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे पास नहीं करी क्योंकि हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। देखो हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं ना, देखो मैं दिखाता हूँ कहाँ पे हैंडल कंप्लीट यूज कर रहे हैं, यहाँ पे हैंडल रिमूव यूज कर रहे हैं, लेकिन हमने यहाँ से पास नहीं किया है तो यहाँ यूज नहीं कर सकते, तो पहले यहाँ पे पास करना पड़ेगा। हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए अभी कर लेते हैं एक बार। हैंडल कंप्लीट चाहिए पहले देख लेता हूँ, handle remove, handle edit, handle, इन सारी चीज़ों को कर दो। हैंडल ऑल रिमूव भी चाहिए, हैंडल कंप्लीट भी चाहिए, हैंडल एडिट भी चाहिए और हैंडल रिमूव भी चाहिए, ठीक है। अपडेट तो हमने पहले लिख दिया। अब इन सारी चीज़ों को करो कॉपी, कॉपी, ठीक है। अब इन सारी चीज़ों को कर दो यहाँ पे पेस्ट, इसके अंदर यहाँ पे हम यूज करेंगे ना ठीक है, अब देखो handle all remove, handle all complete, handle all complete, remove, edit और हैंडल रिमूव, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं, इसलिए इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर डाला। अब देखो ये सेट टास्क है, सेट अपडेट है, सेट एडिट है, सेट एक्टिविटी, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं ना। हैंडल रिमूव का टेस्ट, सेट टास्क हो गया, और सारी स्टेट मैंने यहाँ पे लिख दी। स्टेट तो यहाँ पे लिखी है ना, तो यहाँ की जरूरत ही नहीं है भाई। अब हम यहाँ पे यूज नहीं कर रहे हैं तो हटाओ इसको। टास्क को तो यूज कर रहे हैं, टास्क में हमने मैप लगाया हुआ, ठीक है, इसको तो यूज कर रहे हैं, इसका यूज नहीं कर रहे हैं हम, इसको हटाओ यहाँ से, हटाओ यहाँ से, इसको, इसको, इन तीनों को हटाओ, इसका हम यूज ही नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अभी इन सारी चीज़ों को यूज कर रहे हैं। अब देखते हैं हमारा काम कर रहा है कि नहीं। देखा, सारी चीज़ें काम कर रही है, ठीक है। तो अभी हमने क्या करा, सिंप्लीफाई कर दिया सारी चीज़ों को। मैं दिखाता हूँ तुम्हें कैसे किया। देखो सब चीज़ को हटाओ पहले, ठीक है। देखो अभी हमने क्या किया, अभी हमें यहाँ पे क्या क्या ज़रूरत नहीं है, यूज स्टेट की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है, हम यूज ही नहीं कर रहे यूज स्टेट को, ठीक है। देखो अब यहाँ देखो, यहाँ मैंने कुछ भी ना तो फंक्शन लिखा है कुछ, ना स्टेट लिखा है, ना कुछ भी लिखा है। देखो यहाँ पे कितना मैंने सिंप्लीफाई कर दिया। अब मैं इस कॉन्टेक्स्ट को ओपन करूँ, टू do context को, देखो यहाँ सारी मैंने लॉजिक लिख दी है, यहाँ पे यहाँ मैंने सारा लॉजिक लिख दिया, ठीक है। यहाँ पे मैंने सारा लॉजिक लिख दिया, स्टेट हो गया, लॉजिक हो गया, सारी कुछ। अभी इतने, अब ना ऐप में जाओ, ऐप में कहाँ गया, ऐप डॉट जे एस। अब यहाँ पे कुछ भी पास करो, कुछ भी मतलब कुछ भी, एक और चिल्ड्रन ले लो, उसके अंदर भी कुछ भी करना हो, और तुम्हें जहाँ भी ये यूज करना है, चाहे हैंडल, कहाँ गया कॉन्टेक्स्ट, चाहे हैंडल रिमूव करना हो, हैंडल एडिट करना हो, एक्टिविटी, तो वहाँ जाके उस चिल्ड्रन में लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुम्हें लॉजिक दोबारा। ये ये सारी चीज़ें बस इंपोर्ट, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करना है तुम्हें बस। तो context api का ये फ़ायदा है। अभी ना एक काम और रहता है, मैं दिखाता हूँ तुम्हें। इस साइड को यहाँ पे लेके आते हैं, टू do list यहाँ पे लेके आते हैं, to do list create context, ठीक है। अब देखो मैं बताता हूँ तुम्हें एक और चीज़ जो सिंप्लीफाई करता है। जैसे यूज कॉन्टेक्स्ट है ना, मैं हर जगह देखो टू do context कर रहा हूँ, यहाँ पे भी इसको हटाओ पहले, और यहाँ पे भी देखो टू do context मैं बार बार इंपोर्ट कर रहा हूँ। इसको और सिंप्लीफाई कैसे कर सकते हैं, मान लो मैंने यहाँ पे ना एक कस्टम हुक बना दिया। कस्टम हुक्स क्या है, एक फंक्शन ही है, ठीक है। तो उसको लिखूँगा कैसे, यहाँ पे लिखो कॉन्स्ट और लिखो, क्या लिखूँ, यूज टू do context, ये लिखते हैं, ठीक है। उसके अंदर क्या मैं, मैं बोलता हूँ, जो ये यूज कॉन्टेक्स्ट है ना, मैं यहीं पे लिख देता हूँ। इसको लिखो यूज Context, देखो ये इंपोर्ट हो गया ऊपर से, ठीक है। अब इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, जो यहाँ पे पास किया ना उसको यहीं पे पास कर देता हूँ, ठीक है। मैं और सिंप्लीफाई कर रहा हूँ इसको, टू do context, ठीक है। यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया। अब देखो जहाँ पे मैंने ये लिखा है ना उसको मैंने यहाँ पे ऐसे लिख दिया, अरे सॉरी सॉरी, यहाँ पे ऐसे फंक्शन पास करना पड़ेगा भाई, ऐसे थोड़ी होता है। एरो फंक्शन लिख रहा हूँ मैं, ये कस्टम हुक्स बना रहा हूँ, ऐसे बनाते हैं देखो फंक्शन की तरह, ठीक है। ऐसे कस्टम हुक्स बनाते हैं, ऐसे करके देखो एक फंक्शन लिखो, सिंपल सी बात है। देखो ये फंक्शन तो है, देखो ये एरो फंक्शन है, बस यहाँ पे बस यूज कॉन्टेक्स्ट करा है और इसको मैंने यहाँ पे पास कर दिया, ठीक है। ये तो हो गया, कस्टम हुक्स बन गया। अब देखो जहाँ जहाँ मैंने ये यूज किया ना, जहाँ जहाँ उसको बस वहाँ पे ये यूज करना है बस, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको हटाता हूँ यहाँ से और यहाँ पे क्या लिखूंगा, यूज टू do, oh sorry, यहाँ पे ना इसको पहले एक्सपोर्ट भी करना पड़ेगा, राइट। यहाँ से करते हैं पहले export, use to do context. अब इसको यूज कर सकते हैं यहाँ पे। अब देखो जहाँ जहाँ मैंने ये लिखा है ना, ये जहाँ लिखा है वहाँ पे ये इसको यहाँ पे ये लिखना है, यूज टू do context. अब देखो ये इंपोर्ट हो गया, अब इसकी ज़रूरत नहीं है हमें यहाँ पे बार बार इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब जहाँ भी तुम्हें ये यूज करना, जैसे अब टास्क लिस्ट में यूज किया, टू डू में भी तो यूज किया है ना, यहाँ पे ये रखो, ये देखो तो हटाओ यहाँ से। यहाँ पे क्या करना है, यूज टू do context, ठीक है। अब इसको ऐसे पास कर दो, अब इसकी हटाओ, इसको ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो तुम्हारे ज़्यादातर लोग ऐसे ही यूज करते मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम चलते हैं, अब देखते हैं ये सारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। टास्क वन, टास्क, ठीक है, ये काम कर रहा है, ओके काम कर रहा है, ठीक है। सारा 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 कुछ काम कर रहा है। देख लो मैंने कितना सिंप्लीफाई कर दिया सारा, जो सारी चीज़ें है ना मैंने यहाँ पे लिखा है। ये देखो ये अलग चीज़ है भाई, इसको ये अलग चीज़ है, ये क्रिएट कॉन्टेक्स्ट ऐसे किया है और एक्सपोर्ट। देखो अब एक्सपोर्ट तुम यहाँ से भी डायरेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे ना तुम डायरेक्ट बस एक्सपोर्ट लिख दो, मैंने पिछले लेक्चर में बताया था। यहाँ पर तुम बस एक्सपोर्ट लिख सकते हो, तो नीचे जो एक्सपोर्ट करने की ना ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अभी तक तो मैंने ऐसे ही किया, चलो ठीक है, ज़्यादातर लोग ऐसे करेंगे तो मैं एक्सपोर्ट करके तो देख लेना, वो तो मैंने तो अभी ये बताया। इसके अंदर भी सब लिख सकते हैं, इसके अंदर मैंने अभी नहीं बताया, थोड़ा सा एडवांस हो जाता है और थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड भी हो सकता है, समझ में भी नहीं आएगा। तो इसके अंदर हम नल नल लिख दो या फिर खाली छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अभी के लिए तो इतना बहुत है। तो अभी क्या किया मैंने, सब कुछ कर दिया। लेकिन अभी एक चीज़ है, पिछले वाले लेक्चर में मैंने क्या किया था, इसमें ना लोकल होस्ट का यूज नहीं किया था, ताकि जैसे मैंने मान लो यहाँ पे करते हैं टास्क वन, ठीक है, करा, यहाँ पे रिफ्रेश किया तो ये चला जा रहा है। मैं चाहता हूँ कि मेरे ब्राउज़र के अंदर स्टोर हो जाए ताकि मैं रिफ्रेश करूँ तो वो जाए ना। अब इसके लिए तुम्हें JavaScript पढ़नी पड़ेगी, उसमें लोकल होस्ट आता है भाई, local host sorry <laughs> local storage आता है, लोकल होस्ट बोल रहा हूँ, local storage आता है, उसमें स्टोर कर देते हैं हम डाटा को, और जब रिफ्रेश करेंगे तो नहीं जाएगा। अब उसको कैसे करेंगे भाई, अब उसको तो JavaScript आनी चाहिए या फिर मैं ही बताता था, कोई दिक्कत नहीं है, उसको कैसे करेंगे, राइट। तो अभी मैं क्या चाहता हूँ, जैसे ही मैं यहाँ पे टास्क वन क्लिक करता हूँ करता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ, लेकिन ये तो चला जा रहा है, लेकिन इसको मेरे को स्टोर करना है लोकल में, ब्राउज़र के अंदर। तो ये सारे होते हैं side effect task, right. Side effect task को यूज करने के लिए React में क्या है, कौन सा हुक यूज करते हैं, यूज इफेक्ट। तो हम यहाँ पे यूज करेंगे यूज इफेक्ट। अब यूज इफेक्ट क्यों यूज करेंगे भाई, देखो अब देखो जो भी टास्क है ना, जो भी मैं टास्क मान लो यहाँ पे कुछ भी लिखता हूँ, मेरे को जिम करना है, ऐड करना है, ठीक है, तो ये जिम कहाँ स्टोर हो रहा है, कहाँ स्टोर हो रहा है, इसके अंदर, इस एरे के अंदर, ठीक है। तो जो भी काम होगा ना इसके अंदर होगा, सारी चीज़ें कहाँ स्टोर हो रही है इसके अंदर, ठीक है। तो LocalStorage के पे काम इस पे करेंगे पहली बात। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं यूज इफेक्ट का यूज, आ, क्या लिखेंगे, यूज इफेक्ट, ऊपर स्टोर हो गया होगा, इंपोर्ट हो गया ना, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे हम लिखते हैं ऐसे और ऐसे, और डिपेंडेंसी यहाँ पे क्या देंगे, देखो मैं क्या चाहता हूँ, डिपेंडेंसी यहाँ पे क्या दूंगा ये तुम ही बताओ, सोच के बताओ कि यहाँ डिपेंडेंसी क्या दूं, कि क्या चाहता हूँ, कब अपडेट हो, यूज इफेक्ट कब चले, कब रीरन कब हो। भाई मैं यही चाहता हूँ ना, जैसे ही इसको ऐसे कुछ भी अपडेट करूँ, अपडेट करूँ, एडिट करूँ, डिलीट करूँ, चाहे कुछ भी करूँ, तो जब ये चलना चाहिए ना, तो ये जो सारे जो टास्क है, मान लो यहाँ पे कुछ भी लिखूँ, यहाँ पे कुछ भी लिखूँ, डिलीट करूँ, कुछ भी, ये सारे किसके अंदर हो रहे हैं, ये सारे हो रहे हैं टास्क के अंदर, राइट। तो डिपेंडेंसी देखो जब भी इस पे कुछ भी काम होगा ना तो ये चले भाई, ठीक है। यहाँ तक हो गया, तो इस पे डिपेंडेंसी क्या देनी पड़ेगी, टास्क, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखो LocalStorage की बात करते हैं। LocalStorage को यूज करने के लिए क्या ब्राउजर ने हमें दिया है, यहाँ पे लिखेंगे LocalStorage डॉट। अब पहले क्या करना पड़ेगा, जो भी यहाँ पे टास्क होंगे ना वो हमें सेट करना पड़ेगा ब्राउजर के अंदर। ब्राउजर के अंदर मतलब अभी मैं दिखाता हूँ कैसे सेट होता है, पहले कर लेते हैं सेट आइटम, पहले देता है सेट आइटम देता है, ठीक है, उसके बाद गेट आइटम देगा। मतलब क्या चाहता हूँ, मान लो यहाँ पे मैंने लिखा जिम, ठीक है, तो ये जो मैंने लिखा है ना ये मैं चाहता हूँ ब्राउजर के अंदर सेट हो जाए। तो पहला टास्क क्या है कि सेट करना है मेरे को, ठीक है, सेट कर दिया। उसके अंदर ब्रैकेट लिखो, यहाँ पे की नाम देना होता है। अब यहाँ पे की का नाम कुछ भी हो सकता है, मान लो अपना ही नाम लिख दो, कुछ भी नहीं, लेकिन मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ लिस्ट, ठीक है। इस लिस्ट के थ्रू इसको ही दोबारा कॉल करेंगे। अभी यहाँ पे कोमा देता हूँ। अब तुम्हें सेट क्या करना है, किस चीज़ को सेट करना है, हमें करना है टास्क को सेट, राइट। जो भी इसके अंदर आएगा ना, स्टोर होगा, उसको हमें सेट करना है। अब यहाँ पे एक और चीज़ आती है, इस इस चीज़ को ना हमने पहले स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना पड़ा। देखो ये है एरे, ठीक है, ये एरे ऑफ एरे है ना, तो पहले Local Storage में स्टोर करने से पहले स्ट्रिंग में इसको कन्वर्ट करना पड़ता है, जब भी तुम काम कर पाओगे। तो यहाँ पे ब्राउजर हमें क्या प्रोवाइड करता है, जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई, ये लिखना होता है। तो ये क्या होगा, जो भी हम डाटा लिखेंगे ना यहाँ पे वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो गया। अब देखो ये Local Storage में सेट हुआ है कि नहीं, ये देख लेते हैं पहले। तो यहाँ पे पहले लिखो, इंस्पेक्ट पे जाओ, यहाँ जाओ नेटवर्क में, एप्लीकेशन में जाओ, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा Local Storage. देखो ये, ये रहा, यहाँ पे देखना। अब मैं यहाँ पे क्या लिखूँ, मान लो लिखता हूँ शॉपिंग करना है मेरे को, यहाँ पे ऐड करना। देखो यहाँ पे देखो ये सेट हो गया ना। अब इसको ओपन करके देखते हैं, देखो ये रहा आईडी, देखो इसका टाइटल देखो शॉपिंग है, तो ये हो गया सेट, और ये है, हो गया स्ट्रिंग में तुम्हारा, ठीक है, स्ट्रिंग में है सारी चीजें। एक और कर लेते हैं, मान लो जिम लिख लेता हूँ, देखो ये भी सेट हो गया, जीरो वन इंडेक्स ये रहा, कंप्लीट जिम हो गया, शॉपिंग हो गया, तो ये हो गया स्ट्रिंग, स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो गया। यहाँ तक तो हो गया, सेट तो मैंने कर दिया। अब लोकल में मैंने सेट तो कर दिया, इसमें स्टोर कर दिया, ठीक है। अब इसको, अब इसको, इसको गेट करके यहाँ पे लेके आना है। अब देखो इसको मैं रिफ्रेश करूँगा तो दोबारा चला जाए, क्योंकि भाई हमने सेट किया है बस, यहाँ पे गेट नहीं किया, इसके अंदर गेट नहीं किया। इसको गेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, देखो यहाँ पे सेट कर दिया, इस सेम ऐसे ही लिखना पड़ेगा। देखो तो एक हम फंक्शन लेते हैं, फंक्शन कहाँ, देखो बाहर लेना फंक्शन, जो भी काम करना है इसके अंदर नहीं बाहर, यहाँ पे फंक्शन लेना है, फंक्शन कुछ भी हो सकता है, क्या लिखूँ मैं, गेट लोकल आइटम लिख देता हूँ, ठीक है। इसके अंदर जो भी होगा वो हम सेट कर देंगे, गेट करेंगे, ठीक है। तो अभी हम क्या कर, क्या करना पड़ेगा, देखो पहले क्या करना है, Local Storage करना है, यहाँ पे सेट किया ना, अब हमें गेट करना पड़ेगा, ठीक है। गेट कर लिया, गेट क्या करना है, जो हमने की पास किया था ना उसको ही लिस्ट पास किया था, ठीक है, इसको पास कर दिया हमने, कहाँ गया लिस्ट लिस्ट लिस्ट, देखो इस लिस्ट है ना, इसको यहाँ पे लिखना पड़ेगा गेट करने के लिए। Local Storage को गेट कर लिया, अब इसको ना एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लेते हैं हम, आ, क्या नाम रखूँ इसको, स्टोर, स्टोर आइटम लिख देता हूँ, ठीक है। इसको वेरिएबल के अंदर स्टोर करना पड़ेगा, ठीक है, ओके, यहाँ तक हो गया। अब ये फंक्शन के अंदर ये सारी चीज़ें है ना गेट वाली, तो इस फंक्शन को कहाँ पे कॉल करना है, हमें चाहिए कहाँ पे, हमें चाहिए यहाँ पे, हमें यहीं पे चाहिए ना, तो इसको कहाँ पे, ये फंक्शन को कहाँ पे, यहाँ पे कॉल कर लो, गेट लोकल आइटम और ऐसे। अब तुमने जो लोकल आइटम जो हमने तुमने गेट किया, यहाँ पे स्पेलिंग सही कर लेते हैं यार, लोकल, लोकल ठीक है, ओके। तो अब देखो ये जो है ना, ये ये चीज़ है, ये हमारे आ रही है किसके अंदर, स्ट्रिंग के अंदर है। स्ट्रिंग देखो जैसे तुमने कहाँ किया, अरे कहाँ गया ये जेसन दो, जेसन स्ट्रिंगिफाई किया है ना तुमने, तो तुमने पहले स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दिया, लेकिन हमें यहाँ डेटा कैसा चाहिए, एरे के अंदर चाहिए। तो हमें एक और चीज़ यहाँ पे प्रोवाइड कराता है, इसको सेम चीज़ यहाँ पे लिखनी पड़ेगी। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा तुम्हें रिटर्न, ठीक है। अब क्या करना पड़ेगा कि भाई आ, अगर ये स्टोर आइटम है मेरे पास अवेलेबल है, देखो यहाँ पे कंडीशन लिख रहा हूँ टर्नरी ऑपरेटर, अगर अवेलेबल है तो तुम क्या करो, जो ये लोकल आइटम है ना इसको तुम कर दो किसमें, पहले एरे में कन्वर्ट कर दो। तो एरे में कन्वर्ट कैसे करते हैं, जेसन जेसन डॉट पार्से, जेसन डॉट पार्से ये रहा, ठीक है। अब जो तुमने यहाँ पे लिखा है ना LocalStorage, इसको दोबारा इसको इसके अंदर लिख दो। इसको हम क्या कर रहे हैं, मान लो यहाँ पे वो ऑब्जेक्ट रहता, ठीक है, पहले ऑब्जेक्ट रहता तो पहले भी हम फिर से स्ट्रिंग में कन्वर्ट करते हैं और फिर से ऑब्जेक्ट चाहिए तो जेसन डॉट पार्से, मतलब जो ओरिजिनल है ना चीज़ है उसको दोबारा इस में कन्वर्ट करेगा, राइट। अगर ये चीज़ अवेलेबल है तो, तो ये चीज़ तुम्हें ऐसे करना पड़ेगा, अगर नहीं है तो भाई अगर तुम्हारे पास कुछ नहीं है तो तुम्हें एम्प्टी एरे मेरे को दे दो। तो इससे होगा क्या, इस फंक्शन के अंदर देखो पहले तो हमने उसको गेट किया, फिर उसको गेट करने के बाद क्या बोला कि उसको ना तुम एरे में कन्वर्ट कर दो। अगर तुम्हारे पास ये कुछ भी नहीं है तो उस एम्प्टी एरे चाहिए, क्योंकि हमें एम्प्टी एरे चाहिए। अब जाके देखते हैं वहाँ पे ये हो रहा है कि नहीं, ठीक है। यहाँ पे विकास लिखता हूँ, अब देखो यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा, देखो ये अभी तक है, जा नहीं रहा जिम, ठीक है। मैं रिफ्रेश करता हूँ, देखो अब इंस्पेक्ट में चलते हैं और देखते हैं ये LocalStorage में स्टोर हुआ है कि नहीं हुआ। देखो ये स्टोर हो गया, दो चीज़ें। देखो LocalStorage फिर से बता देता हूँ अगर तुम्हें समझ में ना आया हो तो एक बार पढ़ लेना, तुम्हें JavaScript में तो पढ़ ही रखा होगा। कहाँ गया LocalStorage. दो चीज़ें याद रखनी तुम्हें LocalStorage में, एक सेट करना है, गेट करना है, बस। सेट करने में क्या है, एक लिस्ट की देंगे, उस इसी से कॉल करेंगे ताकि हमें गेट करना पड़े। उसको जो भी टास्क होंगे, जो भी तुम्हारे टास्क होंगे, यहाँ पे जो भी कुछ नाम दिया होगा तुमने उसको पहले गेट करना है, यहाँ से उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है, ठीक है, यहाँ तक हो गया। एक फंक्शन कॉल करना है वहाँ पे, उसके अंदर वेरिएबल ले लो, उसमें क्या कर दो, गेट आइटम कर दो, लिस्ट। अब लिस्ट वही लिखना है जो नाम यहाँ पे लिखना है, ताकि यहाँ से हम सेट किया तो गेट भी कर सके। गेट कर लिया, उसके बाद तुम ये स्ट्रिंग में है, ठीक है, ये स्ट्रिंग में हमें कैसे कन्वर्ट करना है, हमें एरे में चाहिए, तो एरे में चाहिए, उसके लिए क्या है, जेसन डॉट पार्से है। अब तुम्हें ऑब्जेक्ट में चाहिए तो भी ऑब्जेक्ट में मिल जाएगा, वो डिपेंड करता है तुम्हारे ओरिजिनल वैल्यू क्या थी। हमारा एरे था तो एरे में हमने कन्वर्ट कर दिया। और मैं क्या बोल रहा हूँ कि रिटर्न वही करो, अगर तुम्हारे पास स्टोर आइटम में कुछ है, कुछ है मतलब है, तो तुम इसको रिटर्न कर दो भाई, इसके अंदर जो भी कुछ आएगा। अगर नहीं है तो तुम एक एम्प्टी एरे दे दो, क्योंकि हमें यूज करना है यहाँ पे, राइट। ओके, यहाँ तक हो गया। तो अब देखो ये सारा कुछ काम कर रहा है।
अब देखो ये चीज़ें local storage मैंने पिछले लेक्चर में नहीं बताया था, इसमें मैंने कवर कर दिया, ठीक है। तो आई थिंक, uh, जेसन डॉट, uh, ये क्या गया, React राउट और डोम से नीचे ही है ना। ओके, सब कुछ काम कर रहा है, देख लो। एप्पल लिख दो तो कुछ भी लिख दो, अब देखो कुछ भी कर लो, रिफ्रेश करूँगा तो भी चला रहेगा, ये सब कुछ काम कर रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। ओके, रिमूव ऑल कर दूँगा तो भी चलेगा, विकास, ठीक है। ओके, तो हमारा हो गया है ऑलमोस्ट, ये लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है भाई। इस लेक्चर में कोई भी दिक्कत हो, local storage में दिक्कत हो, context api में दिक्कत हो, स्टेट में किसी भी फंक्शनैलिटी में दिक्कत हो, तो एक बार वीडियो देख लेना। अगर दिक्कत हो तो एक काम करना, मेरे डिस्क्रिप्शन में ना React js का ग्रुप बना रखा है मैंने, उसमें पहले तो ज्वाइन हो जाना, उसके बाद मेरे को मैसेज करना कि भैया मेरे को ये चीज़ समझ में नहीं आई, प्लीज़ मुझे बता दो, तो मैं मीटिंग लूँगा और तुम्हें डाउट भी सोल्व कर दूँगा। ऐसा कोई करवाने वाला है नहीं, मैं ही कर रहा हूँ, ठीक है। ठीक है, फिर आज का लेक्चर यहीं पे रखते हैं।